नमस्ते दोस्तों, मेरी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपकी बच्ची का, बेटी का कान छिदाया है, नाक छिदाया है तो मैं एक बहुत ही अच्छी घरेलू रेमेडी बताऊंगी, जिससे वो बिना दर्द के ही ठीक हो जाएगा। आपकी बच्ची का जो नाक और कान है, कोई भी दर्द नहीं रहेगा, लाली सूजन बिल्कुल नहीं रहेगी, बिल्कुल सा आसान सा उपाय है। ये देखिए, मैंने हल्दी ली हुई है, देख सकते हैं आप कितनी थोड़ी सी हल्दी है, और ये रहा सरसों का तेल। बस इतना ही सामान की हमें ज़रूरत है। इन दोनों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से अच्छे से मिला लीजिए उंगली की सहायता से, और तवे पे इसे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। गर्म तवे पे रख देंगे तो ये हल्का हल्का सा गर्म हो जाएगा। और गुनगुना गुनगुना जब आपकी बच्ची का आज मान लीजिए आज कान छिदाया है, नाक छिदाया है, तो आज तुरंत आने के बाद, छिदवाने के बाद आप इसे लगा दीजिए। इस हल्दी और तेल को हल्का सा गुनगुना करके, गर्म करके दो तीन बार आप लगा दीजिए दिन में। दोस्तों, आप जो आपका बच्चा है बिल्कुल उसको दर्द नहीं होगा, और वो जो कान या फिर नाक छिदाया है पकेगा भी नहीं और बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। लाली सूजन कुछ नहीं रहेगी, तुरंत ये हल्दी जो है दर्द को सोख लेगी। तो दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा उपाय है। इसी तरह से कान या फिर नाक छिदाता था हम लोग के बचपन में, मेरे छिदाया था, और कोई भी दवा इत्यादि, मलहम इत्यादि नहीं लगाना पड़ता, दवा नहीं खाना पड़ा था, अपने आप ठीक हो गया था इसी हल्दी और तेल के द्वारा। गुनगुना हल्दी तेल लगाइए, नहीं पकेगा, बिल्कुल मेरी गारंटी है, बिल्कुल नहीं पकेगा। और दोस्तों, आप हमेशा आपको हाथों को अपने साफ करके साबुन से धुलने के बाद ही उस पर लगाना है, कान पे या फिर नाक पे जहाँ पे छिदाया है, क्योंकि गंदे हाथों से लगाने से इन्फेक्शन होने का डर रहेगा। तो जाड़े के दिनों में सभी लोग अपना नाक या फिर कान छिदवा रहे हैं अपने बच्चों का, तो इसी दिन में छिदवाना ही चाहिए, क्योंकि जाड़े के दिन में जल्दी ठीक हो जाता है, गर्मी में पकने का चांस होता है, लेकिन जाड़े में जल्दी ठीक हो जाता है। तो आप यही लगाइए हल्दी और तेल, इससे आपका कान या फिर नाक बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर दोस्तों इयरिंग पहनने से भी आपका या कान या नाक पक जा रहा है और उस पर इन्फेक्शन हो जा रहा है, तो भी आप यही लगा सकते हैं। हल्दी और तेल को गर्म करके वहाँ पे लगाइए कान या फिर नाक पे जहाँ पे आपका पक रहा है। नकली इयरिंग पहनने से बहुत बार लोग का पक जाता है, तो उस स्थिति में भी ये फ़ायदा करेगा।